क्या हाल चाल बाई लोग टो आज कंद माल रोभ पभजी बात करेंगे कंद तक कब तक आजायेगा वाल ईसके बाल पलत करेंगे तो जरा भी कोई इश्यू नहीं है अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो विकॉस कैसी भी अच्छी लगी कि आपको वीडियो बुरी लगेगी बट मैं आप लोग के लिए यूज लात रहूँ है तो उसके लिए आप लोग अगर आप लोग को पता होगा तो जो कि दिवाली पर अपना पपजी मॉइल इंडिया आने वाला था बड़ अनफॉर्चनेटल वो नहीं आ पाया है उसके भी रिजन्स रहे हैं विकॉस ओफ मिनिस्ट्री ओफ अपनी आईटी जो मिनिस्ट्री है चुकि इन सब ऑपरेशन आने के लिए पपजी इंडिया को इंडिया में क्योंकि कुछ चीजें अभी भी रह गई है जो कि अला मतलब उन लोग उनको पूरा ने अगर मैं आप लोग बता हूं कि अब तक आने की जो कि उसके आशंका है तो वो है अपना जो कि यहीं दिसंबर के एंड तक और बेसिक अब एकदम से सर्प्राइस होगा लोगों के लिए तो देखो में आप लोग बता देतों कब होगा देखो दिवाली पर तो आनी पाया जहां तक पता चल रहा है कि आईडी मिनिस्ट्री जल्दी अलाओ कर देगी तो अपन लोग को जो कि न्यू यर तक अपना जो कि पपज बगार रहता है तो थोड़ा उनको हएप अच्छा मिलता है और धोड़ा लोग बार फीदर हैं तो उसको अच्छाकासा फ्यम मिल सके उस टाम पर तो आप लोग मेरे बात को समझ रहे होगे कि फ्यों के वाजरी से ठोड़ा और थोड़ा उसको हाइप करने के लिए वह देखने को मिलेगा और देखो इसका ऑफिशल अनाउस्मेंट भी हो सकता है बेसिकली इसका अनाउस्मेंट यह डिरेक्ली लाउंच हो जाएगा क्योंकि अगर आप लोको पता होगा तो अभी कुछ टाइम पहले एक न्यूस आई थी कि पपजी मोईल की कंपनी जो की इंडिय लिमिंटेड है वो रेइस्टर हो चुकी या एटी मिनिस्ट्री से ओके तो देन गाइस अच्छी वीडियो में इतना दा सब्सक्राइब कर लो चैनल को मिलते हमें नेक्स्ट वीडियो में तक के लिए सी यू